सकता है आप छब्बीस ग्यारह जान लो। छब्बीस ग्यारह दो हज़ार आठ में हुआ था हुआ था।
मुंबई।
फिर आपको अभी दिल्ली उड़ाने की धमकी में आज़ादी सॉरी पंद्रह अगस्त को हमारा आज़ादी का महा उससे कुछ दिन पहले ही दो महीने पहले ही ये कांड होता है।
अब दिल्ली आ रही है। आ जाएगा उत्सव मनाओ।
ये प्यार सच्चा है या फिर हमारे देश के लिए खतरा है?
कैसे आप कहेंगे खतरा है?
क्योंकि पाकिस्तान हमारा इनेमी कंट्री है और ये इंडियन सिटीजन नहीं है और ना ही अभी तक इनको नागरिकता मिली है और ना ही परमिशन मिली है हमारे देश में रहने की।
ये पाकिस्तानी।
आज जिस तरह से हम लोग देखते आए हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान की जो भी जो भी बात विवाद होते रहता है, हर हर महीने हर दिन कुछ न कुछ हमारे पाकिस्तान से यानी कि उधर का पता चलता है कि वो हमारे सैनिक को मार दिए, ये यानी कि हम लोग का एक कांटे की लड़ाई होती है हिंदुस्तान पाकिस्तान की। और उसी को लेकर आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं कि आज पाकिस्तान से एक हमारी सीमा हैदर करके एक महिला आई है हिंदुस्तान में, जो कि उनको पबजी से प्यार हुआ है। और ये जो पबजी से प्यार हुआ है, जो हमारे वो सचिन भाई हैं, उन्हीं के साथ पबजी खेल कर ये उनको लव हो गया है। तो चलिए आज उन्हीं के बारे में जानते हैं कि आखिर ये लव है या एक जिहाद का मामला है या एक पाकिस्तान हमारे आगे रणनीति क्या लगा रहा है हमारे हिंदुस्तान में। तो चलिए आज हमारे साथ हैं लॉयर स्टूडेंट रूपम जी। और तो आप क्या कहना चाहेंगे जो हमारे सीमा हैदर एक पाकिस्तान से जो महिला आई हुई हैं,
मैं उस पर यही बोलना चाहूँगी कि पता नहीं ये प्यार सच्चा है या फिर हमारे देश के लिए खतरा है।
कैसे आप कहेंगे खतरा है?
क्योंकि पाकिस्तान हमारा इनेमी कंट्री है और ये पाका, पाकिस्तानी सिटीजन है। ये इंडियन सिटीजन नहीं है और ना ही अभी तक इनको नागरिकता मिली है और ना ही परमिशन मिली है हमारे देश में रहने के लिए। यानी ये जब तक हमारे देश में है हम क्यों किसी पे भरोसा कर ले भैया? आप बताइए सीमा हैदर जी आई हैं भारत आई हैं और गलत तरीके से आई हैं ना उन्होंने परमिशन लिया। जिस रास्ते को उन्होंने उपयोग किया भारत आने में वो रास्ते पे उनका वीज़ा वगैरह नहीं लगता है और भारत आने के लिए आपको वीज़ा की तो ज़रूरत है।
वो बोलती हैं कि प्यार के लिए हम कुछ भी कर देंगे।
प्यार के लिए आप पूरे देश की जनता को बुड़बक बनाइएगा, बेवकूफ़ बनाइएगा, आप प्यार के लिए कानून को तोड़िएगा, ये हमारा कानून आपको अलाउड नहीं करता। और यदि कोई अलाउ कर रहा है, यानी वो भी देशद्रोही है, यानी मैं कहूँगी सरकार भी आज देशद्रोही बनी पड़ी है।
तो जितने दिन से आई हैं सीमा हैदर, यहाँ के जो हमारे भारत सरकार है उनको पकड़ के रखना चाहिए ना, क्यों उसको आजादी दिया गया है सचिन के साथ रहने के लिए?
देखिए सिस्टम देखिए सिस्टम कमज़ोर हो सकती है, क्योंकि देखिए अभी मैं एक
नहीं नहीं, वो सारे लोग को बेवकूफ बना रही हैं कि हम सचिन से प्यार करते हैं। सचिन को ऐसे पकड़ रही हैं, कभी ऐसे पकड़ रही हैं, ये कहाँ तक सही है?
अब उनका डाइवोर्स भी नहीं हुआ है।
सारी मीडिया पहुंची है उनके दो।
डाइवोर्स भी नहीं हुआ है और सारी मीडिया बस सीमा हैदर पे लगी हुई है, मणिपुर को दिखा के, दिखा नहीं रही है। देखिए, सीमा हैदर वाला जो केस है, सीमा हैदर जी का जो केस, वो जो भी काम कर रही है वो सारा इलीगल ही है। पबजी भी हमारे भारत में बैंड है, फिर भी पबजी से इनको प्यार होता है। पबजी भी और पबजी के को खेलते खेलते प्यार किया, प्यार करते करते ये भारत पहुंच गई।
डाइवोर्स भी नहीं हुआ है।
वो भी चार बच्चे को लेकर, पता नहीं ये इनका बच्चा है या पाकिस्तान का कोई, ये
मैं आपको बता दूं, इनके लिए, इनके खिलाफ खुलासे बहुत बड़े बड़े हुए हैं कि इनका बहुत बॉयफ्रेंड था, ये था। मैंने नहीं बोल रही, मैं नहीं बोल रही, मैंने यूट्यूब पे बहुत सारी चीजें देखी हैं जो कि खुलासा हुआ है। और मैं बता दूं कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान में बच्चों को बचपन से ही ट्रेनिंग दी जाती है। अब बताइए, क्या वो बच्चे हमारे देश के, के लिए खतरा है कि नहीं है?
क्यों नहीं होंगे? ये बात
वही तो मैं बोल रही हूँ ना, वो तो खतरा है हमारे देश के लिए। भले हो सकते हैं वो भोले भाले रूप में शैतान हो।
यहाँ तक कि उनका जो ये मिलता है ना, क्या कह, कहते हैं उसको, देखिए हम भूल रहे हैं, बच्चे का ये माँ बाप से मिलता है ना डीएनए, उनका डीएनए टेस्ट हुआ है तो किसी का डीएनए उसमें नहीं मैच कर रहा है।
डीएनए, डीएनए, हाँ हाँ,
ऐ, हाँ, ऐसा भी ऐसा भी खुलासा हुआ है, डीएनए मैच नहीं कर रहा है।
मीन्स ये तो मुझे अभी बहुत बड़ा खुलासा हो रहा है। ये तो अगर ऐसा है, आप बताइए, अगर ऐसा है, और ये बहुत बड़ा खुलासा है, अगर डीएनए टेस्ट मैच नहीं हुई है, it means कि सीमा हैदर के साथ साथ वो चारों बच्चे हमारे देश के लिए खतरा है। और मैं उन महिलाओं को भी बोलूंगी जो टीआरपी के लिए सीमा हैदर के पास जाती हैं कि ये नेशनल मुद्दा है, सीमा हैदर के पास जाके फोटो वगैरह खिंचवा के फिर वायरल करती हैं, टीआरपी के लिए इतना गिर जाएंगे।
कहा जा रहा है कि बच्चे को अडॉप्ट करके लिया गया।
बच्चे को भी अडॉप्ट करके लिया, कितनी सारी बातें सामने आ रही हैं। देखिए ये बहुत बड़ा खतरा है हमारे।
अच्छा ये क्या लगता है कि
यहाँ तक कि
और आप देखिए पंद्रह अगस्त नजदीक है,
यहाँ तक कि ये भी बताया जा बताया जा रहा है कि उनके सात रूप दिखाई दे रहे हैं, एक फौजी का, एक जो आईएसआई उनकी ये है, एक उनका है, है संगठन है, आईएसआई एक संगठन है जो उनका,
आप बताइए, जो सुनिए मैं एक बात,
ये ना कि आई संगठन भी हो सकती है क्या वो?
हाँ
बिल्कुल हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है। एक और
उनका भाई भी कहा जा रहा है फौजी में है, आईएसआई संगठन जो फौजी है, हाँ हाँ,
देखिए, सवाल बहुत है, जवाब मेरा सुनिए, मैं बता रही हूँ। सवाल तो सब लोग सुन रहा है, जवाब क्या है मैं समझ रही हूँ।
उनके परिवार से भी जो है बता
उनसे पूछा भी गया, एटीएस की टीम ने पूछा कि आपके चाचा और भाई तो आर्मी में है, तो बोलती है मेरा बात नहीं होता है। ऐसा हो सकता है क्या? इम्पॉसिबल। देखिए इनके, इनके जवाब में ही सवाल छुपा हुआ है, इनके जवाब में ही बहुत सारी चीजें हैं। आप रुकिए, वक्त का इंतजार कीजिए, और मैं जो बोल रही हूँ ना वो गलत होके रहेगा और रहेगा ही, क्योंकि
नहीं, और भी हमारे चैनल
पंद्रह अगस्त को
क्योंकि सबसे पहले, सबसे पहले विरोध मैंने ही किया था, याद होगा, सबसे पहले सीमा हैदर का विरोध मैंने ही किया था, क्योंकि पाकिस्तान जाना अगर आप ट्रिप करना चाहो वो आपको अलाउड नहीं है, जस्ट because कि Pakistan is your enemy country, वो घोषित हो चुका है।
पे
अफगानिस्तान आप जा नहीं सकते, तो वहां के लोगों को हम इंडिया लाके पनाह कैसे दे दें?
कैसे दे
हाँ, जो कि 25-30 साल पाकिस्तान में रही, वो अपने मुल्क की नहीं हुई तो हमारे मुल्क की कैसे हो जाएगी, जो कि तुरंत आते ही अपने शब्दों को, अपने शब्दों को भूल गई, अपने भाषाओं को भूल गई, अपने रीति रिवाज को भूल गई और तुरंत हमारे समाज को अपना लिया। हम कैसे ऐसे महिलाओं पे बिलीव कर ले? और देखिए इमोश-, इमोशनल कार्ड खेला जा रहा है, चार बच्चों के साथ हमारे भारत में आती हैं और उनका डीएनए टेस्ट नहीं मैच नहीं होता है।
दूसरी चीज,
How it is possible?
मैं अभी भी उसके खिलाफ खड़ी हूँ और जो लोग भी टीआरपी के लिए बटोर में तो उनके खिलाफ हूँ मैं।
यहाँ तक कहा जा रहा है कि उनके चार पांच आधार कार्ड हैं, चार पांच पैन कार्ड हैं, और दूसरी चीज कि वो उनको भाषा, दो चार राज्य देश का भाषा भी वो बोल रही हैं। भारत में ऐसे रह रही हैं जैसे लग रहा है कि भारत की वो नागरिक हैं, यानी भारतीयता उसमें पूरी की पूरी तरह से जुड़ा हुआ है।
मैं आपको बता दूं कि registration act city sorry citizenship act 1955 के तहत without registration she is not able to come citizens of India. Okay, जब तक जस्ट because कि she is not Indian citizen, she is Pakistani citizen, it means कि हम कह सकते हैं कि जब तक ये नागरिकता प्राप्त नहीं कर लेती तब तक ये भारत की सिटीजन नहीं रहेंगी। और तो और इंडियन सिटीजनशिप एक्ट 1955 के तहत section 4 of registration act, registration, इनको तब रजिस्ट्रेशन मिलेगी, तब नागरिकता मिलेगी जब इनका 7 साल भारत में बीत जाएगा। शादी की, वो भी कब, जब इनके पति सो कॉल्ड सचिन, जिन उन, उनके साथ अगर शादी के पाँच सात साल हो जाते हैं तब, जो कि शादी बिहार
अभी तो उनके पति एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं कि हम आप उनको छोड़ेंगे, तो ये कैसे हो सकता है?
में कौन से छोड़ेंगे अपने पति।
उनके जो पति हैं, हाँ, सऊदी
सऊदी वाले।
तो एक, एक देखिए, एक क्वेश्चन खड़ा हो रहा है यहाँ पे, वो पति बाहर के हैं, वो इंडियन सिटीजन नहीं है, ये ये भी इंडियन सिटीजन नहीं है और ये इंडिया में आके किसी के साथ शादी की है।
वाले, वो सऊदी में रहते हैं,
तो अब यहाँ पे सवाल, और ये यहाँ का जो लॉ है ना वो मुझे अभी पता नहीं है, फिर स्टडी करना पड़ेगा कि ऐसा भी हो सकता है क्या कि ऑलरेडी शादीशुदा है एक कंट्री के लोग, वो दूसरे, वो बिना डाइवोर्स के दूसरे कंट्री के लोग शादी कर सकते हैं दूसरे लोग। जैसे यहाँ पे क्या है, बिना डाइवोर्स के हम शादी कर ही नहीं सकते, अगर कर, करते तो वो वाइड माना जाता है, वो शादी शादी नहीं माना जाएगा। तो इस कंडीशन में क्या होगा, क्योंकि यहाँ के लिए तो वो नहीं है,
वो वैसे घुल मिल गई हैं सचिन के परिवार से, जैसे लग रही है कि वो भारत के जैसे हम लोग हैं।
वो उनका अपनापन है, अपनापन हो सकता है और व्यक्तिगत है, लेकिन अगर इनके वजह से हमारे देश की सुरक्षा पे,
सचिन भी नहीं छोड़ना चाहते हैं उनको, बोल रहे हैं
क्वेश्चन करिए
लेकिन एक बात बताइए, सचिन छोड़ना नहीं चाहते। जब उनके यूट्यूब उनका एक वीडियो वायरल हुआ था जो उनके ऑटो पे मारा गया था और वो सीमा हैदर बस ऐसे की थी और बोली सब बर्बाद कर दूंगा अभी, क्यों बोला? बस सब दिखावा है।
इसी से, हाँ।
सब क्या लगता है कि सब प्री प्लान है क्या पाकिस्तान का?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, जब तक सीमा हैदर जी हमारे देश में है, एक बात जान लीजिए, खतरे की घंटी मंडरा है,
वो बोल रहे हैं कि मैं पाकिस्तान नहीं जाऊंगी।
तो आप सोच भी नहीं सकते कि सीमा हैदर के साथ साथ सचिन का क्या हालत होगा।
ये तो सचिन भी चक्की पीसेंगे सीमा हैदर के साथ साथ, ऐसा भी हो सकता है, क्योंकि लाने में, अगर बुलाने में तो इन्हीं का हाथ है।
अगर कि हमारा देश कहाँ जा रहा है, जहाँ हम पाकिस्तान को थू-थू करते हैं, पाकिस्तान के लोगों से दूर रहते हैं, पाकिस्तान से प्यार कर रहे हैं, देश की सुरक्षा पे सोच, देश की सुरक्षा के बारे में थोड़ा भी नहीं सोच रहे हैं।
पाकिस्तान कहाँ तक गिर गया है, ऐसा ऐसा कहा।
वो कुछ भी कर सकता है। ये सारे मीडिया में वायरल होते हैं, आखिर क्यों?
तो चलिए ज्यादा से ज्यादा समय को नहीं रखते हुए आज हम जानना चाहेंगे कि ऐसे करना, ऐसा प्यार करना चाहिए पबजी से या जो भी लोग करते हैं फिर।
सोशल मीडिया का प्यार प्यार है।
तो आप देख रहे थे Mission bihar और सीमा हैदर जो आई हैं उनके बारे में काफी प्रश्नों का उत्तर हमारे रूपम मैम दी हैं। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज में, तब तक के लिए धन्यवाद।